और bollywood clips देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
एक मिनट, एक मिनट भाइयों, अरे चुप चुप। अरे ये गरीबी और बेकारी हटाने की बातें कर रहे हैं, एक मिनट इन्हें बोलने दो, बाद में सवाल करेंगे इनसे।
हम नहीं सुनेंगे, बिल्कुल नहीं सुनेंगे।
अरे नहीं सुनना है तो यहां क्यों खड़े हो, चले जाओ ना।
हम नहीं जाएंगे। तू कौन होता है चमचागिरी करने वाला?
ये मुंह संभाल के बात करने तो दूंगा। अरे किसने मारी ये चप्पल? हाँ? सालो भीड़ का फायदा उठा करके जूता चप्पल मारता हो। अरे मां का दूध पिया है तो आ जा सामने, सामने आके चप्पल मार।
ऐसे ही होता है साहब, हम जब भी सच बोलने की कोशिश करते हैं तो दुश्मनों के गुंडे आकर हमारी आवाज को दबाने की कोशिश करते हैं।
अरे कौन रोकता है? मैं देखता हूं। आप बोले साहब, मैं देखता हूं कौन रोकता है।
शाबाश, ऐसे ही बहादुर नौजवानों की हमारे देश को जरूरत है, जिनके खून में ईमान की गर्मी हो, जिनको सच परखने की सलाहियत हो, ऐसे नौजवानों की जरूरत है, बाकियों की नहीं है।
हाँ अमर, अरे भाई हमारा हमारे कमाल है, मैंने तुम्हें पहचाना ही नहीं। <laughs> वाह वाह वाह, बहुत जचरी वर्दी तुम पर। Very good.
ये वर्दी तो आप ही की देन है सर, वरना कहां मैं एक बेकार बोझ उठाने वाला, भेलपुरी बेचने वाला इंसान, और कहां ये वर्दी। मेरे लिए तो आप भगवान के समान है सर।
अरे नहीं भाई, मुझे सियासतदान ही रहने दो, भगवान मत बनाओ। आज आज अमर को देखकर मुझे अपने बेटे की याद आ गई। बिल्कुल ऐसे ही था वो। ऐसा लगता है जैसे आज अमर ने नहीं, मेरे बेटे ने पुलिस की पोशाक पहन ली है। सब उसके सियासत की शतरंज की चाल है।
सर आपके इन एहसानों को मैं जिंदगी भर नहीं भूलूंगा सर।
नहीं अमर, ऐसा नहीं है। ऐसा भी वक्त आ सकता है कि तुम्हें मेरे एहसान तो एक तरफ, मुझे भी भूलना पड़ जाएगा।
जी
हाँ, मेरे कई रूप है ना, तुम्हारा हमदर्द हूं, इनका गुरु हूं, अपोजिशन पार्टी का लीडर हूं। कल अगर सरकार तुमसे कहे कि अमरनाथ जाओ, शंकर नारायण को हथकड़ियां लगा के गिरफ्तार करके लाओ, तब तब तुम मुझे गिरफ्तार कर सकोगे?
सर कोशिश कीजिएगा कि ऐसा दिन मेरी जिंदगी में कभी ना आए। आज मेरी ड्यूटी का पहला दिन है, आपका आशीर्वाद लेने आया हूं।
मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं, लेकिन अमर, तुम्हारी आंखों में सच्चाई की चमक देखकर और बातों में वफादारी की महक पाकर मेरे मन की शतरंज अंदर से थोड़ी <laughs> हिल सी गई है भाई। <laughs>
नहीं,
तेरा लीडर कौन है बे?
मुझे नहीं मालूम साहब।
क्या नाम है तेरे लीडर का?
मुझे नहीं मालूम,
नाम बोल।
मुझे नहीं मालूम साहब, मुझे नहीं मालूम साहब,
नाम बोल बे अपने लीडर का।
मुझे नहीं मालूम साहब।
नाम बोल, नाम बोल।
मुझे नहीं मालूम साहब, मुझे नहीं मालूम। बताता हूँ, बताता हूँ। अनिल, अनिल,
अनिल कौन?
अनिल राज।
सीताराम!
आज तुम मेरा नाम ले रहे हो?
नाम नहीं, मैं तुम्हारी जान लेने आया हूं सीताराम। औरतों के शरीर का सौदा करके दौलत कमाने वाले लोग तो मैंने देखे थे, लेकिन अपनी मां का सौदा करने वाला दलाल मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा है।
अमर,
मां का खून चाटने वाली कुत्ते जैसी जबान से मैं अपना नाम नहीं सुनना चाहता। शराफत की इस कुर्सी पर बैठने वाले गद्दार बेईमान तो इस देश के, इस धरती मां के राज दुश्मनों को बेचकर माल कमा रहा है और अपने पाप के छींटे मेरी वर्दी पर छिड़क रहा है।
हाँ, तुम्हारी वर्दी हमारे काम आएगी, इसलिए तो मैंने तुम्हें दामाद बनाया। हम जुर्म के रास्ते पर चलेंगे और तुम अपनी वर्दी से हमारे कदमों के निशान साफ करते जाओगे। वरना तुम हो कौन? हाँ? पंद्रह सौ रुपया महीने के एक पुलिस ऑफिसर। इतनी कमाई तो मेरी एक सेकंड की होती। यकीन नहीं आता तो मैं, मैं हिसाब करने के लिए कैलकुलेटर दूं।
कैलकुलेटर अपने साथ रखो सीताराम, जिंदगी की आखिरी घड़ियों का हिसाब रखने में तुम्हारे काम आएगा ना। कमान, गेट अप। अच्छा गेट अप, मैं तुम्हें गिरफ्तार करता हूं।
ओ, तुम पुलिस ऑफिसर की दोस्त दिखाकर मुझे गिरफ्तार करने आए हो?
हाँ हाँ, तुझे उठता है या मार मार के तुझे पुलिस स्टेशन ले चलूं।
अमर,
अमर, क्या कर रहे हो? सर आप नहीं जानते, इस इस गद्दार ने मुझे कितना बड़ा धोखा दिया है। आज तक मैं इसे एक शरीफ और ईमानदार आदमी समझता रहा, लेकिन ये चोर और बेईमान निकला। आपने ऐसे आदमी को अपने पार्टी में कैसे मिला रखा है?
शांति शांति शांति, चिल्ला क्यों रहे हो? तुम ये कहना चाहते हो ना कि सीताराम जी अच्छे आदमी नहीं है?
नहीं सर, आप नहीं समझते हैं, ये आदमी एक मुजरिम है, इंटरनेशनल स्मगलर से मिला हुआ है।
हाँ तो तुम करना क्या चाहते हो?
करना, करना क्या चाहता हूं? इतना सब कुछ जानने के बाद भी आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं करना क्या चाहता हूं? अरे सर, मैं तो इसे बालों से पकड़ के उल्टा लटकाना चाहता हूं, इससे इसके जुर्म का इकबाल कराना चाहता हूं और इसके साथ उन तमाम लोगों के चेहरों से शराफत की नकाब हटाना चाहता हूं जिन्होंने इस देश में जुर्म का जाल फैला रखा है।
मतलब तुम उस जाल को तोड़ना चाहते हो, मगर तुम्हें यह नहीं मालूम कि अगर तुम उस जाल को तोड़ने की कोशिश करोगे तो ये लोग सबसे पहले तुम्हें उस जाल में फंसा देंगे।
जी
हाँ, क्योंकि उस जुर्म के जाल का एक बहुत बड़ा धागा तुम भी हो।
श्रीमान जी असिस्टेंट कमिश्नर नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार। तुम भूपति नहीं हो?
ओ नहीं थे, अब श्रीमान भी पति हैं जी।
बैठो।
और सुनाओ, कैसी गुजर रही है असिस्टेंट कमिश्नर?
भाईजान ए सी पी साहब, हमारे मालिक सरकारी पार्टी की मुख्य पदवी पर हैं, मतलब वी I P हैं। हमारे सरकार की मुट्ठी में अपने इलाके के लोगों के पूरे पांच लाख वोट है चूना लगा के। इसीलिए रियासत की सारी पार्टियां हमारे सरकार के पीछे पीछे घूम रही हैं, मिन्नतें कर रही हैं, गिड़गिड़ा रही हैं और कह रही है हमारी पार्टी में आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। इसीलिए आने वाले इलेक्शन में हमारे सरकार एम एल ए बनेंगे और मंत्री बनने के भी पूरे पूरे चांसेस है चूना लगा के।
सुभान अल्लाह, आप जैसे फरिश्ते अगर मंत्री बनने लगे हैं तो हिंदुस्तान के आसमान पे तो चार सूरज निकल आएंगे, एक दिन में तीन रात में।
ये हमारी तारीफ कर रहा है या बुराई कर रहा है?
तारीफ कर रहा हूं हुजूर, कौन बेवकूफ होगा जो आपका मजाक उड़ा करके अपने मजाक का मजाक उड़ाएगा। <laughs> फरमाइए, किस काम से आना हुआ?
क्या भाई ऐसे ही कल तुम्हारे पुलिस वालों ने हमारे कुछ आदमियों को गिरफ्तार कर लिया है, बस उसी लिए आया हूं।
किस सिलसिले में गिरफ्तार हुए ये?
ओहो, वही दारू वारू की भट्टियां चलाने के चक्कर में गिरफ्तार कर लिया है। अब क्या है कि जल्दी छोड़ दो, मुझे अर्जेंट मीटिंग में जाना है।
ओ, ये लोग जो गिरफ्तार हुए हैं इनका आपसे क्या संबंध है?
अरे भाई ऐसी उस्ताद का अपने शागिर्दों के साथ जो संबंध होता है वही अपना है।
हाँ। हाँ, तो उस्ताद जी, आपके ये जो चेले हैं इन्होंने बड़े सख्त किस्म का जुर्म किया है, इसलिए इन्हें किसी भी हालत में छोड़ा नहीं जा सकता। और जब आप इतनी ऊंची पदवी पर पहुंच चुके हैं तो आपको ऐसे बदनाम लोगों को छुड़ाने के लिए खुद नहीं आना चाहिए।
अरे भाई ऐसी ये सब पॉलिटिक्स है, तुम्हारी समझ में नहीं आएगा, दिमाग का काम है ना। मैं कहता हूं उन्हें छोड़ दो।
कुर्सी खाली करो।
है?
मैं कहता हूं कुर्सी खाली करो। कमान गेट अप।
मिस्टर ऐसे, तुम्हें शायद मेरी पहुंच का पता नहीं है। जानते हो मैं जिधर से गुजरता हूं तुम्हारे जैसे वर्दी वाले मुझे सलामें मारते हैं आजकल।
तुम बाहर निकलो, वरना सलाम नहीं मारूंगा, तुम्हें मारना शुरू कर दूंगा।
अमरनाथ,
तुम बाहर जाते हो तुम्हें भी तुम्हारे शागिर्दों के साथ सात बाय दस के कमरे में बंद कर दूं।
अरे देखो ऐसे, अब मुझे मारना और बंद करना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि मैं भी कानून सीख गया हूं। मैं जा रहा हूं।
हम्म, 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 क्या बात है भाई, आज बहुत खुश नजर आ रही हो।
खुश? अरे मैं तो पागल हो गई। पहले मैं तुम्हारे प्यार में दीवानी थी, आज मैं तुम्हारी इज्जत की दीवानी हो गई। मैं कितनी भाग्यवान हूँ कि मुझे तुम जैसा पति मिला। देखो आज सारे पेपर्स में तुम्हारी तस्वीरें छपी हैं, सुबह से कितने फोन आ चुके हैं और फोन पर लोग मुबारकबाद मुझे दे रहे हैं, जैसे उस स्मगलर को तुमने नहीं मैंने मारा है। I am so proud of you, I am so proud of.
यहां जख्म है।
ये जख्म नहीं, तुम्हारे हाथ पर देश के साथ की हुई वफादारी की मोहर है।
अमर, सुनो, उस बदमाश कोया कोया अटैची से मुकाबला करने में तुम्हारे हाथ में चोट लग गई है, हड्डी तो नहीं टूटी? वरना मेरा एक बड़ा डॉक्टर दोस्त है, ऑर्थोपेडिक सर्जन, फोन करके उन्हें बुलवा लेते।
जी नहीं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे आपके किसी दोस्त से इलाज की अब जरूरत नहीं है। मेरा इलाज तो मेरा डिपार्टमेंट कर चुका है। प्लीज, मैं थोड़ी देर के लिए अकेला रहना चाहता हूं।
अरे पिताजी तुम्हारी तबीयत पूछने आए हैं और तुम इन्हें जाने को कह रहे हो?
अरे नहीं, यूं ही मजाक कर रहा है, बड़ा मस्करा है मेरा दामाद। <laughs> अरे कमाल है भाई, बाप घर आया है, उसे कॉफी नहीं पिलाओगी?
<laughs> क्यों नहीं। अरे मुमताज,
अरे मुमताज ताजमहल छोड़ो, मुद्दत से तुम्हारे हाथ की कॉफी नहीं पी, आज तो जरूर पीऊंगा।
ओके अभी लाई।
कोया का खून क्यों किया?
इसलिए कि मेरे डिपार्टमेंट को मुझ पर शक हो गया है। अगर मैं उसका खून नहीं करता तो तुम, मैं और तुम्हारा वो लीडर शंकर और नारायण के नाम को बदनाम करने वाला शंकर नारायण, सबके पोल खुल गए होते। अब तक हम सब जेल में होते और सारी दुनिया हम पर थूक रही होती।
अच्छा, my God, ये तो मुझे मालूम ही नहीं था। तो तुमने अच्छा किया उसे मार डाला। लेकिन वो हीरे कहाँ है?
मेरे पास है।
तुम्हारे पास? दो, मुझे दो।
पहले मुझे वो नेगेटिव चाहिए।
कौन सा नेगेटिव?
वही नेगेटिव जिसका पॉजिटिव निकालकर आप लोग दुनिया और कानून वालों को दिखाकर यह साबित कर सकते हैं कि मेरा कोया अटैची के साथ स्मगलिंग का संबंध था। वही नेगेटिव जिसके सहारे आप लोग मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। वही नेगेटिव जिससे मजबूर होकर मैं आपका हर गैर कानूनी काम किए जा रहा हूं। वही नेगेटिव जिसने मुझे आप लोगों का गुलाम बना दिया, वो नेगेटिव। मुझे वो नेगेटिव चाहिए। मिस्टर विश्वनाथ। कौन? अच्छा ये ये वही मिस्टर विश्वनाथ है ना जिन्होंने एक बार बच्चों के खाने में मिलावट की थी और करीबन पांच सौ बच्चे मर गए थे। उनको बनाया है फूड मिनिस्टर, खाद्य मंत्री। बहुत अच्छे। हमारी रियासत में आपसे ज्यादा लायक इंसान खाने का इंचार्ज और कौन हो सकता है? Very good, very good, excellent.
मिस्टर सरस्वती प्रसाद, हाँ, जिनको भाषा की ए बी सी नहीं आती, अंगूठा लगाकर काम चलाते रहे, ऐसे होशियार इंसान को एजुकेशन मिनिस्टर, शिक्षा मंत्री। हाँ, ये कौन साहब है? मिस्टर कमलेश्वर राव। हाँ, आप आप जिन्होंने सारी जिंदगी नकली नोट छापने का धंधा किया है, असली नोटों को तो कभी देखा ही नहीं। आप जैसे फरिश्ते को फाइनेंस मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो दिया गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और विक्टर जयराज, जिनके पास अनिल राज जैसा गुंडा था और जो खुद न जाने कितने कत्लेआम, कितने खून करवा चुके हैं, ऐसे जमाने के हमदर्द को लॉ मिनिस्टर बनाया गया है, यानी कानून मंत्री की कुर्सी से नवाजा गया। वाह। जनाब बी पति साहब, सारी जिंदगी जो ब्लैक मार्केटिंग करते रहे, गैर कानूनी शराब बनाते रहे, गुंडागर्दी जिनका पेशा रहा, ऐसे भगवान के अवतार को एक्साइज मिनिस्टर बनाया गया है। और सीताराम जी गृह मंत्री, होम मिनिस्टर, अपने मुबारक हाथों से जिसने अपने दामाद का घर बर्बाद करके रख दिया, अपनी बेटी का संसार उजाड़ दिया, वो होम मिनिस्टर। और क्यों नहीं, घर उजाड़ने की जिसे पूरी मालूमात हो, उससे अच्छा गृह मंत्री कौन हो सकता है? और अमरनाथ, जो पुलिस की बाइज्जत नौकरी छोड़कर फर्ज और इंसाफ को भुलाकर सियासत के मैदान में कूद पड़ा, वो चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री। खुद के घर को तो सुखी रख नहीं सका, राष्ट्र को सुखी बनाने निकला है। वाह शंकर नारायण जी, बहुत अच्छे। आपके दिमाग की तो वाकई दाद देनी चाहिए। ऐसे महापुरुषों की सरपरस्ती में यह देश बहुत जल्द उन्नति करेगा।
अमरनाथ, क्या है कि इन लोगों ने हमारे गरीबों की पार्टी के लिए लाखों रुपए चंदा दिया है। अब इलेक्शन जीतने के बाद हम अगर इनको मौका नहीं देंगे तो हमारी नाक कट जाएगी, हम इनकी नजरों में गिर जाएंगे।
हाँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं शंकर नारायण जी, हमें बिल्कुल नहीं गिरना चाहिए। देश भले गिर जाए, राष्ट्र की गर्दन कट जाए, लेकिन हमारी नाक नहीं कटनी चाहिए। और मैं तो ऐसा समझता हूं कि कुर्सी पर बैठने के बाद ये लोग जितनी जल्दी अपना लगाया हुआ माल सूद समेत वसूल कर लेंगे, उतनी ही जल्दी इस देश से गरीबी हट जाएगी, फकीरी बढ़ जाएगी। रोटी तो एक तरफ, गरीबों को तन ढकने के लिए कपड़ा नहीं मिलने वाला।
ए अमरनाथ बाबू, तुम हम लोग को तारीफ करता है या गाली देता है? कान खोलकर सुन लो, अगर गाली देता है तो अपन तुम्हारा चालान कर डालेगा। मुख्यमंत्री है तो क्या हुआ?
नहीं मिस्टर भूपति, मैं आप सब लोगों को यह सब करने का मौका नहीं दूंगा।
बल्कि मैं आपको और, और आपके तमाम साथियों को देश के साथ की गई बेशुमार वफादारियों का इनाम दूंगा, और वो इनाम है ये।